दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से एस टी COLERIDGE की एक बहुत ही फेमस ओड को डिस्कस करूंगा। इस ओड का नाम है डिजेक्शन An Ode. ये बहुत ही फेमस पोएम है दोस्तों। इस पूरी पोएम में आठ सेक्शन है, यानी आठ स्टेंजा। मैं पहले स्टेंजा को एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। ये पोएम बहुत ही टफ लैंग्वेज में लिखी हुई है, तो मैं टेस्ट करना चाह रहा हूँ कि मैं कैसा एक्सप्लेन कर सकता हूँ। डिजेक्शन का मतलब समझ लेते हैं। डिजेक्शन का मतलब होता है जब इंसान की स्पिरिट कम हो जाती है कुछ करने की, डिप्रेशन में चला जाता है जब इंसान। तो हमारे पोएट एस टी COLERIDGE जब इस पोएम को लिख रहे थे तो बहुत ही मेलंकोलिक फील कर रहे थे वो। तो अपनी इस डिजेक्शन पर एस टी COLERIDGE ने एक ओड लिख डाली। तो सेक्शन वन को हम शुरू करते हैं। वो पोएम को शुरू करते हैं और बोलते हैं कि वेल, एक बहुत पुराने पोएट थे। बार्ड का मतलब होता है पोएट, जो वेदर के बारे में अच्छा जानते थे। वो वेदर वाइज थे। वेदर वाइज का मतलब होता है मौसम को लेकर अच्छे जानकार थे वो। Who made the grand old ballad, उन्होंने एक ग्रैंड ओल्ड बैलेड लिखी थी। कोई कैरेक्टर थे सर पैट्रिक स्पेंस के बारे में उन पोएट ने। तो जैसा उस बैलेड में लिखा हुआ है, अगर वो पोएट अच्छे जानकार थे वेदर के, तो जैसा उस पोएम में लिखा हुआ है, ये रात भी, this night so tranquil now, ये रात भी बहुत ही ट्रैंक्विल, ट्रैंक्विल का मतलब काम, बहुत ही शांत है। Will not go hence unroused by winds. Unroused का मतलब होता है डिस्टर्ब करना, और इस शाम को वो जो रफ विंड्स होती है ना, वो भी डिस्टर्ब नहीं कर रही है, लेकिन मध्यम मध्यम हवा चल रही है, थोड़ी थोड़ी हवा चल रही है। Then those which mould yon cloud in lazy flecks. इसका मतलब यह है, इस लाइन का मतलब यह है कि जो धीरे धीरे हवा चल रही है, स्लोली स्लोली, वो रीशेप कर रही है क्लाउड को। हॉरिजॉन में क्लाउड्स का शेप बदल रही है वो मध्यम हवा। इसका मतलब यह है कि पोएट शायद कह रहे हैं कि हो सकता है अब तेज़ तेज़ हवाएं चलने लगे, बहुत शांत है ये शाम, तो हो सकता है किसी तूफान की चेतावनी है ये शाम। और the dull sobbing draft, sobbing का मतलब होता है एक सिसकियां भर के रोता है ना इंसान, उस टाइप का साउंड आ रहा है। ये जब हवाएं चल रही है तो इस टाइप का साउंड आ रहा है, डल सॉबिंग साउंड आ रहा है। दैट मॉन्स, ऐसे लग रहा है जैसे कोई रो रहा है। मोन्स का मतलब होता है रोना। इओलियन ल्यूट के बजने पर कोई रो रहा है। इओलियन ल्यूट क्या होता है? इओलियन ल्यूट का मतलब होता है एक इंस्ट्रूमेंट टाइप का होता है जो म्यूजिक बजाने के लिए काम में लिया जाता है। अब इओलियन ल्यूट यहाँ पर एक मेटाफर है, जो हवा जो साउंड बना रही है ना इस वक्त, इस रात में, उस साउंड के लिए ये एक मेटाफर है इओलियन ल्यूट। एक ग्रीक गॉड थे ग्रीक मैथोलॉजी में, इयोलस नाम की, विंड्स के गॉड थे वो। तो ऐसा लग रहा है जैसे इयोलियस ल्यूट बज रहा इस हवा से।
पोइट आगे बोलते हैं which better far were mute इसका मतलब यह है कि अच्छा है ये हवा चले ही नहीं, ऐसा साउंड हो ही नहीं, शांति रहे। आगे बोलते हैं फॉलो फॉलो का मतलब because देखो because देखो लो का मतलब लुक द न्यू मून उनको एक नया चाँद दिख रहा है। विंटर ब्राइट जो विंटर में सर्दियों में जो बर्फ़ होती है सफ़ेद, उसकी तरह ब्राइट है। And overspread with phantom light वो बोल रहे हैं कि उस चाँद को एक घोस्टली फैंटम का मतलब घोस्टली लाइट ने कवर कर लिया। ओवर स्प्रेड का मतलब कवर कर लेना। इस ब्रैकेट में वो बोल रहे हैं कि हाँ उसको घोस्टली लाइट ने कवर कर लिया है, लेकिन एक थिन सी सिल्वर सराउंडिंग भी है उसके चारों तरफ़, उस नए चाँद के चारों तरफ़। With swimming phantom light overspread भले ही उस चाँद को फैंटम लाइट ने ओवर स्प्रेड कर लिया हो, यानी कवर कर लिया हो, लेकिन एक rimmed and circled silver thread भी, यानी कि एक पतली सी, एक थिन थ्रेड भी सिल्वर कलर की उसके चारों तरफ़ है। आगे पॉइंट बोलते हैं कि मैं देख सकता हूँ I see the old moon जो हमारा पुराना चाँद है, वो नए मून की लैप में, गोद में बैठा हुआ है। Old moon in her lap नए मून की गोद में बैठा हुआ है। फॉर टेलिंग ये श्योरली एक साइन है। फॉर टेलिंग का मतलब एक साइन है the coming on of rain and squally blast की एक बहुत जोरदार तूफ़ान आने वाला है, बारिश आने वाली है। इस चीज़ की चेतावनी है ये। आगे पॉइंट बोलते हैं and oh and oh I wish वो विश करते हैं, वो आशा करते हैं कि ये तूफ़ान बहुत ज़्यादा बड़ा हो और रात भर बारिश, नाइट शावर का मतलब रात भर बारिश, बहुत हार्ड और बहुत लाउड, बहुत फास्ट पड़े, क्योंकि ऐसे तूफानों के साउंड्स ही, दो साउंड्स ही मुझे मेरी सीट से उठा सकते हैं, which oft have raised me, मुझे अपनी सीट से उठा सकते हैं, मतलब मुझमें एक स्पिरिट, एक जान फूक सकते हैं, ऐसे साउंड्स ही मुझे उठा सकते हैं। ये आगे बोलते हैं कि मेरी जो सोल है, मेरी जो स्पिरिट है, वो अब्रॉड चली जाती है। अब्रॉड का मतलब घूमने निकल जाती है कहीं भी। मैं बिल्कुल डल सा पड़ जाता हूँ और ऐसे साउंड्स ही मुझे जगा सकते हैं, ऐसे साउंड्स ही मुझमें स्पिरिट भर सकते हैं। Might now perhaps their wanted impulse give, हो सकता है यही मुझे एनर्जी दे, मुझमें जो नमनेस आ गई है। Might startle this dull pain, हो सकता है यही तूफान मेरे इस डल पेन को तोड़ दे। And make it move and live, मेरे में एक नई जान फूंक दे ताकि मैं उठ सकूँ, मूव कर सकूँ और जी सकूँ। यहीं पर सेक्शन वन खत्म होता है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आगे देखते हैं हम इसके दूसरे पार्ट्स भी बनाएंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही।